हलो दोस्तों, स्वाकत आपनों का मेरे यूटुब चैनल स्री आर्ट गैलरी में दोस्तों आज की इस टॉपिक में आपनों के द्वारा जितने भी क्यूरी कमेट बाक्स में पुछे गए थे उनके सारे एंसर मैं इस वीडियो में आपनों को देने की कोशिस करूँगा साथी साथ आपनों की जितने भी उल्जने हैं उन सारे को सालब भी करूँगा जो की सबसे अधिक बार क्वेश्चन पूटप किया जा रहा है कि क्या कंप्यूटर बिग्यान के कंडियोटों को इस वेकेंसी में मौका दिया जाएगा क्या BFA, MFA कला के कंडियोटों को इस वेकेंसी में इनवाल्ब करने का मौका दिया जाएगा क्या कला की सैचिक योद्ध कहता में बदलाव किया जाएगा क्या जिव भी क्यान के कंडियोटों को मौका दिया जाएगा तमाम ये question थे, साथी साथ आप लोगों के द्वारा, जो भी क्यूरी पुछे जा रहे थे, कि जिन लोगों ने finally fees भी जमा कर दिया, उनका registration भी हो गया, अब उनका आगे क्या होगा, क्या registration की date आगे बढ़ेगी, क्या farm fill up करने की date आगे बढ़ेगी, क्या जो तूसरे state के candidate है, उनको इस vacancy में मौका दिया जाएगा, तमाम आप लोगों की जितने भी क्यूरी थे, मैं उन सारे को साल्व करूँगा, आइए स्वरपरतम मैं आप लोगों को एक news दिखाने की कोशिस करता हूँ, और इसमें आप लोगों को समझाने की कोशिस करता हूँ, दोस्तों जो भी उल्जने हैं, आप लोग ध्यान पूरवक देखेगा, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि चैन बोर्ड ने TGT प्रवक्ता भरती का भी क्यापन निरस्त किया, दोस्तों यह निरस्त नहीं एक प्रकार से और इस्थाई रूप से निरस्त किया गया है, क्यों निरस्त किया प्रवक्ता भरती को निरस्त कर दिया है, एक ही सिचक भरती में चैन के अलग-अलग मानक होने के कारण चैन बोर्ड ने महाधिवक्ता उत्तर प्रदेश सरकार की जलापर भरती प्रकार को निरस्त करते हुए, इन पदों के लिए नया विग्यापन जारी करने की बात कही है दोस्तों यह बैकेंसी मैं आप लोगों को बताया कि यह निरस्त नहीं हुई, और इस धायरुप से निरस्त हुई है, और क्यों हुई है कि आप लोगों को ने देखा कि महाधिवक्ता उत्तर प्रदेश की सलापर भरती प्रक्रिया को निरस्त करते हुए, इन पदों के तता चिव बिग्यान विशे को सामिल करने के लिए बिग्यापन निरस्थ करके यह प्रकिया दुबारा की जाएगी। बिरेश कुमार की अधेचता में हुई बैठक में महातिवक्ता की विधिक। राए के बाद यह नीडल लिया गया चैनबोर्ड की वर्चुवल बैठक में सभी सदस एवं उप सची उनवल की सोर सामिल हुए। चैन बोर्ड के उपसचे नोवेल की सोर की ओर से जारी विग्यप्ति में कहा गया है कि प्रतियोगियों के हीतों को ध्यान में रखते हुए सिविल अपिल संजे सिंग बना मुत्तर प्रदेश आसन में सरवचे नियाले के 26 अगस्त 2020 के आधेश के अनुपालन में विग्यापन सक्या जीरो एक अबलेक 2020 टीजिटी एवं टू अबलेक 2020 प्रवक्ता के 29 अक्टूबर को जारी विग्यापन को निरस्त किया जाता है और न इतने भी कंडिडेट रजिस्टेशन कर चुके हैं फीस भी चमा कर चुके हैं और उनका फाइनली फार्म फिलप हो गया तो डरने की कोई बात नहीं है जो भी नियूज में अपडेट है रहा है कि अब जो भी कंडिडेट फार्म फिलप कर चुके हैं उन्हें फार्म फिलप करना चाहता हूं कि जो भी candidate क्या है कि अपनी सेच्छिक योगता को लेकर तमाम उल्जने पैदा कर रहे हैं कि क्या कला की सेच्छिक योगता को change किया जाएगा तो दुस्तों ऐसा कहीं पर भी कोई उल्लेक नहीं है और नहीं पर जो कल की घ्यापन आई थी कि कला की सेच्छिक कि योगता में क्या बदलाव किया जाएगा या कंप्यूटर की candidate को क्या इस वेकेंसी में इनवाल्व किया जाएगा ऐसा कहीं पर कुछ भी उल्लेक नहीं है परन्तु आप लोगों को बताना चाहते हैं कि ये वेकेंसी जो एक बार फिर से निरस्त अर्थात ओश्थाई भारण में जो कमिया थी तुरूटियां थी उनको सुधार करके माधिमिक सिचा सेवाचयन बोर्ड को एक बार फिर से नया विग्यापन जारी करने का मौका दिया गया है और यह सबसे बड़ा अहम बात है उत्तरप्रदेश सरकार की महाधिवक्ता के ओर से ऐसा बात कहा गय उनको तो उसने आगे के कदम उठाए गए हैं साथी साथ जो आप लोगों के तमाम क्योरी थे कि कला के कंडिडेटों को क्या मौका दिया जाएगा तो दोस्तों आप सभी लोगों के बातों को सासन तक पहुचाया जा चुका है और आयोग भी इस पर जानता है तो अगर आरातमक सुझा उन लोगों को लेना पड़ेगा या आप लोगों की सहुलियत के लिए कुछ नया कदम उठाने के उनको जरूरत होगी तो आप लोगों को अब ये जब नई वेकेंसी आएगी तभी आप लोगों को देखने का मौका मिलेगा ऐसा कुछ भी आप लोग पहले से कोई confusion मत रखिये कि क्या कला की सैच्छी को योगता में चेंज़ हुए ऐसा कुछ भी कहीं पे लेख नहीं है और जो भी होगा नया अपनेटी तो आप लोगों की नए भी क्यापन में देखने को मिलेगा साथी साथ मैं आप लोगों को उन कंडिडेटों को भी मैं बताना च करते हैं तो आप लोग अवस रूप से इस वेकेंसी में इनवाल्व हो सकते हैं साथी साथ आप लोगों के जो सबसे अहम बुद्धा था क्या यह वेकेंसी के डेट फिर से बढ़ेगी बिलकुल लाजमी है दोस्तों यह वेकेंसी रूप गई है तो जब यह नई वेकेंसी आएगी तो आप लोगों को फिर से एक बार मौका दिया जागा और इस वेकेंसी का लाज़ डेट भी बढ़ेगा तो आप लोग ध्यान दिजिएगा कोई घबड़ाने की जरूरत नहीं है और साथ ही साथ आप लोग ध्यान दिजिएगा जो सबसे अधिक बार कोश्चन इस है कि इस वेकेंसी को जुलाई 2021 तक कंप्लीट कर लेना है तो उसी को ध्यान में रखते हुए मादिमिक सिछा सेवाचयन बोर्ड ने जो इस वेकेंसी को उल्जानों से बचाने के लिए ये कदम उठाए हैं बीच में रोके हैं तो ये सराहनी कार है मादिमिक सिछा सेवा के कोई भी क्यूरी हो तो आप लोग कमेंट बाक्स में जरूर बताएं और मैं आप लोग के सारे कमेंट को ध्यान में रखते हुए सारे उल्जनों को समझाने की कोशिस करूँगा तो ये जो भी आप लोग के पूछे जाने वाले क्यों रही थे मैं आप लोगों को बतानी की कुशिस किया और चीतने भी कंप्यूटर के कंडिडेट हो या BFA में फेके कंडिडेट हो मैं सुभ कामना भी करता हूं कि आप लोगों की बातों को जब पहुँचाया गया है उपरता तो सकारातमक सोच या सकारातमक विचार के साथ मातिमिक सिच्छा से बचन अगर इस पर अमल करता है तो आप लोगों को मौका दिया जाएगा और आप लोग अपनी मेहनत को continue जारी रखें तो दोस्तों ये रहे कुछ आप लोगों के बीच में अपडेट मैंने आप लोगों को न्यूज के माध्यम से समझाने की कोशिस किया और साथी साथ एक बार फिर से आप लोगों को कल का जो न्यूज था मैं दिखाने की कोशिस करता हूँ और यहाँ पर किसी प्रकार की कोई वो बात नहीं कई है ये पुड़ी authentic जो कल का ये विग्यापन था इसमें भी इस पर्ष्ट रूप से विग्यापन में कहा ही गया था कि यह वैकेंजी क्या है कि तदर्थ से चक फ्रेस अभियर्थियों है तो बिन बिन अंक देने की बेवस्था में सुधार करने और जियो विग्यान को विग्यापन में समलित करने की आप सकता या हम प्रतियोगों के हीतों को ध्यान में रखते हुए ये लिया गया था नियुड़ा तो दोस्तों सबसे जो मूल मुद्दा था वो जियो विग्यान के कंडिडेट और तदर्द सिच्चों के अंक के बटवारे में जो कुछ कमिया थी उसी को मेर मुद्दा बना कर इन लोगों ने कमियों को दूर करने के रखे हैं तो सबसे अहम जो बात थी वो जियो विग्यान और ये तो यह इस वेकेंसी में तो जीव विग्रेन के कंडिडेटों को 100% साल्व कर लिया गया है क्योंकि थोड़ा सा समय लगेगा अब इनकी जो पूरी शीटों का बटतवारा होगा कि पूरसों की कितनी सीट हैं, महिलाओं की कितनी सीट हैं, सारी सीटों का अब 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 अन्टन इस्थाई रूप से रोक दिये है और यहाँ पे सारी बातें को आप लोगों के समझ समझाया जा चुका है तो दोस्तों ये रहे कुछ आप लोगों के बीच में अपडेट मैंने आप लोगों को समझाने के कोजिस किया वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा जो भी दोस्ति इस चैनल को पहली बार वाज करना है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक सेयर करिए हम लोग मिलेंगे इसी प्रकार अगले वीडियो में तब तक लिए थेंकी दोस्तों